omshanti. 25 मार्च के ईश्वर में आप सबका स्वागत है। परमात्मा चाहते हैं कि जैसे हम होली सेलिब्रेट करते हैं, उसमें हम मधुरता का गुण इस्तेमाल करते हैं। कैसे, किस प्रकार से, वो सब कुछ आज परमात्मा हमें इस वरदान में समझाएंगे। परमात्मा कहते हैं मधुरता के गुण द्वारा संस्कार मिलन करते हुए मंगल मिलन मनाने वाले होलीहंस भवा। जैसे होली पर रंग खेलते और एक दो का मुख मीठा कराते मंगल मिलन मनाते हैं, ऐसे आप होली हंस बच्चे जब एक दो को रूहानियत के संग का रंग लगाकर मधुरता की मिठाई खिलाते हो, रूहानियत के संग का रंग, जिस्मानियत के नहीं। जब हम मिलते हैं एक दूसरे को तो जिस्मानी बातें, ऊंच नीच की बातें, धन दौलत की बातें, ये सब कुछ ना करके हम रूहानियत में कर रहे हैं, तो रूहानियत के संग का रंग लगाकर मधुरता की मिठाई खिलाते हो। बोल भी फिर हमारे मधुर होंगे। अगर हम एक दूसरे को ऊंच नीच के हिसाब से नहीं देखेंगे तो हमारे बोल भी मधुर होंगे। तो मधुरता की मिठाई खिलाते हो, आपके नैनों से, मुख से, चलन से मधुरता प्रत्यक्ष रूप में दिखाई देती है, तब मंगल मिलन अर्थात संस्कार मिलन होता है। आपस में संस्कारों का मिलन होना ही प्रत्यक्षता का आधार है। आपस में संस्कारों का मिलन होना ही प्रत्यक्षता का आधार है। अगर आपस में ही मिलन नहीं है तो फिर बड़ों की बात कौन मानेगा। अगर बच्चे ही आपस में लड़ रहे हों तो फिर जो बड़ा होगा उसके ऊपर भी उंगली उठेगी। और अगर बच्चे आपस में मिलजुल कर चल रहे हों, संस्कारों में चल रहे हों, संस्कार मिलन कर रहे हों, तो बोलेंगे हाँ इनके पिता बहुत अच्छे हैं, कोई ना कोई अच्छी पर्सनालिटी है। तो यहाँ पे बात आती परमात्मा पिता की। इसी से ही जय जयकार होगी किसकी? परमपिता परमात्मा की। इसको और समझने के लिए आप brahmakumaris सेंटर में जाइएगा। omshanti.